हाव रूफिक्स वान प्लास 9R फेस अनलोक नोट वर्किंग प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों स्वागर अब सभीका तिकराज योटूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने वान प्लास के डिवाइस में फेस अनल अगर आप सेट कर देते हैं एक बार तो दोस्तों आप काफी आसानी से जो है अपने फेस से ही अपने मोबाइल को अनलोक कर सकते हैं लेकिन यहाँ पर क्या होते कभी कबर हमारा जो फेस अनलोक का फ्यूचर है वह काम नहीं करते तो अगर आपके वान प्लास के डिवाइस म बताऊंगा तो उनके मदद से आप सॉल्व कर सकते हैं जो भी आपके इश्यू हो रहा है ठीक है तो वीडियो के साथ दोस्तों आन तक बने रही है सारे साथ अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकुन को क्लिक करें तो यहां पर दोस्तों जो फेस अंभत का इश्यू हो रहा है सबसे पहले तो मैं आपको कहोंगा कि मुबाइल को रिस्टार्ट करें रिस्टार्ट करने के अगर दोस्तों मुबाइल पे। करें कोई बैट एप्लिकेशन तो नहीं है अगर आपके मोबाइल पे कुई भी ऐसा एप्लिकेशन से ठीक है जो की बैए अप्लिकेशन हो सकते हैं या फिर कोई भी आन्नोन वेबसाइट से इंस्टोल किया हुआ बैए अप्लिकेशन उनको डिलेट करें मोबाइल के इस स्पेश को थव फ्री आप शेट्ग पर जा सकते हैं और यहाँ पर फ्री याप कर सकते हैं ठीक है तो फ्रेश फ्री आपकर करके आप जो है री-फेस-एट कीजिए कैसी करना है unnlock पर क्लिक करना है और उसके बाद दोस्तों को रिएट कीजिए और उसके बाद चेक आउट करके देखिए प्रॉब्लम सॉल्फ हो जाएगा क्योंकि दोस्तों कई बार अच्छे से फेस एट नहीं करने के वज़े से इसा होते हैं और जबी दोस्तों आप फेस एट करते हैं अपने मोबाइल पे उस बग आपके फेस पर क अगली बार प्रॉब्लम नहीं होगा बाई इनी चांस अगर प्रॉब्लम आ रहा है तो आप दोस्तों मोबाइल को सेफ मोट पर रिबूट कीजिए उसके लिए पाउर बटन को प्रेस एन होल करना है और ऑफ के बटन पर डो सेगें क्लिक करके रखना है उसके बाद ओके कर अगर इससे भी नियो होते रिसेर अप्षिन पर जाए इरेस ओल डेटा पर क्लिक करें इरेस ओल डेटा पर क्लिक करते हुए मोबाइल पासवर्ट को भर दीजिए उसके बाद दोस्तों देखिए आपका फेस अनलोग प्रॉब्लम कैसे सौल्फ हो जाते है ठीक है तो यह सा यह वीडियो पसने होगा थेंक्स वर वाचिंग